ये सिरप यूरिक एसिड को कंट्रोल करने का काम करता है। ब्लड यूरिक एसिड के स्तर को ये सामान बनाए रखता है। जैसे कि आपको पता होगा, आजकल यूरिक एसिड की मात्रा लगातार बढ़ता रहता है। ये समस्या हर किसी तीसरे व्यक्ति में हो जाता है। जैसे कि बढ़ते उम्र के साथ में आपने देखा होगा यूरिक एसिड की समस्या ये लगातार बढ़ता रहता है। आपने देखा होगा जब किसी को यूरिक एसिड की समस्या हो जाता है तो ये कंटिन्यू बढ़ता रहता है। तो इसी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप मरीज को प्रिस्क्राइब किया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये सिरप और किस प्रकार की दिक्कत और किस प्रकार की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा पीने के लिए मरीज को दिया जाता है, या फिर मरीज को क्या दिक्कत, क्या लक्षण की या फिर क्या तकलीफ रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है, या फिर कौन-कौन सी समस्याओं में ये सिरप डॉक्टर के द्वारा पीने के लिए दिया जाता है। इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। इसका डोज क्या होता है, इसका साइड इफेक्ट क्या होता है, इसको कितना क्वांटिटी यानी कितना डोज निर्धारित करके डॉक्टर के द्वारा पीने के लिए बताया जाता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से जानकारी हिंदी में देंगे। यूरिक एसिड एक तरह से हड्डियों के जोड़ों अंगों के बीच में हड्डियों के जोड़ों के बीच में जमने वाली ये एक एसिड क्रिस्टल है। जैसे कि चलने में, उठने में, बैठने में, चलने में चुभान के जैसा, जकड़न के जैसा, स्वेलिंग के जैसा ये समस्या हो जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा उंगलियों के जॉइंट होता है, जो उंगलियों के जॉइंट के बीच में सूजन हो जाता है, वहाँ पर जकड़न की समस्या रहती है, दर्द रहता है, काफ़ी ज़्यादा पेन की समस्या रहती है और एक तरीके से सूजन आ जाता है, स्वेलिंग आ जाता है वहाँ पे। आपने देखा होगा पैरों के उंगलियों के बीच में, यानी जो पैरों की उंगलियों रहती है उनकी हड्डियों के बीच में जो होता है ये समस्या आ जाता है, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है। तो ये एक प्रकार से इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है, डॉक्टर के द्वारा ये सिरप काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि यूरिक एसिड समय पर नियंत्रित करना अति ज़रूरी है। जैसे कि यूरिक एसिड बढ़ने पर समय पर उपचार अगर आप नहीं लेंगे या फिर कोई दवाई नहीं लेंगे तो आपको जैसे कि आपके जोड़ों और गांठों में दर्द की समस्या हो सकता है। महिलाओं में ये देखा गया है कि उनके जोड़ों में, गांठों में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या हो, हो सकता है, गांठों में रोग की समस्या हो सकता है, किडनी में स्टोन की समस्या हो सकता है, डायबिटीज़ की समस्या हो सकता है, आपके ब्लड में किसी भी प्रकार का कोई समस्या हो सकता है। तो ये आप देखते होंगे ये समस्याएं ज़्यादातर होती रहती हैं। तभी आपको बताया जाता है कि आप अगर यूरिक एसिड से रिलेटेड अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो आप जल्दी से जल्दी आप अपने डॉक्टर के पास जाएं और आपको जो दवा है वो आप जल्दी से जल्दी अपना लें। जैसे कि जब हमारे शरीर में यूरिया की मात्रा बढ़ जाता है तो उसी को हम यूरिक एसिड कहते हैं। जैसे कि ये सिरप ब्लड यूरिक एसिड के स्तर को समान करता है और जैसे कि सूजन और ऑक्सीडेटिव तनाव को ये कम करता है। और जैसे कि अगर किसी के गांठों में बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है तो गठिया में जो दर्द की समस्या रहती है उसे भी ये राहत देता है, यानी उस दर्द को भी ये ठीक करने का काम करता है ये सिरप। और जैसे कि ये सिरप ब्लड को शुद्ध करता है और ब्लड के सर्कुलेशन में सुधार लाता है। ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है, डॉक्टर के द्वारा ये सिरप काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के डोज के बारे में बताते हैं। जैसे कि जो इस सिरप का डोज होता है, ये डॉक्टर मरीज की स्थिति और उसके कंडीशन और उसके बॉडी वेट और उसके एज के अकॉर्डिंग उसकी दिक्कत परेशानी को देखते हुए इस दवा का डोज निर्धारित करके पीने के लिए बताते हैं। जैसे कि जो इस दवा का डोज होता है वो 10 एम एल दिन में दो से तीन बार डॉक्टर के द्वारा पीने के लिए मरीज को बताया जाता है। जैसे कि जो दवा का डोज होता है, ये डॉक्टर मरीज की स्थिति और उसके एज और, और उसके बॉडी वेट, दिक्कत परेशानी को देखते हुए निर्धारित करके पीने के लिए बताते हैं। चलिए अब हम आपको इस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं। इस सिरप का क्या क्या साइड इफेक्ट देखा गया, जैसे कि आपके पेट में दर्द हो सकता है, आपको नोजिया की समस्या हो सकती है, आपको वोमिटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, इसके सिवा आपको डायरिया की भी समस्या हो सकती है। और जैसे ही अगर ये दवा आप ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपको नींद आ सकता है, आपके पेट में दर्द की समस्या हो सकती है, आपको नोजिया वोमिटिंग की समस्या हो सकती है, इसके सिवा और भी आपको साइड इफेक्ट हो सकता है। इसके अलावा यदि आपको और भी कोई दिक्कत और भी कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से आप अपनी जाएँ, दिक्कत और परेशानी बताएँ, उसके बाद में कोई दवा लें। कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन आप अपनी मर्जी से उपयोग ना कीजिए। अगर आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई दवा लें।